नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सोनिया गांधी ने बुधवार को देश के सात राज्यों के मुख्यमंत्री के साथ जीएसटी, नई शिक्षा नीति और नीट परीक्षा के मुद्दे को लेकर बैठक की। इस बैठक में राजस्थान के मुख्यमंत्री, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री, पंजाब के मुख्यमंत्री, पांडुचेरी के मुख्यमंत्री, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री, झारखंड के मुख्यमंत्री और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री हिस्सा लिए। बैठक में इन सात राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने कहा कि कोरोना संक्रमण के दौरान नीट और जेईई परीक्षा कराने के केंद्र के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देंगे। इस बैठक में ममता बनर्जी ने कहा कि मेरा सभी राज्य सरकारों से अनुरोध है कि हमें साथ मिलकर काम करना होगा। झारखंड के कई हिस्सों में पिछले 24 घंटे के दौरान बारिश हुई। मौसम विभाग के अनुसार अगले तीन दिनों तक राज्य में बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार पिछले 24 घंटे में हजारीबाग के कोनेर में भारी बारिश हुई है। बच्चों को पढ़ाने गांव-गांव जाएंगे शिक्षक। लॉकडाउन के बीच बच्चों की पढ़ाई सुचारू रूप से रखने के लिए शिक्षा विभाग लगातार प्रयास कर रहा है। दूरदर्शन पर कक्षाओं का संचालन हो रहा, साथ ही साथ व्हाट्सएप के जरिए ऑनलाइन लर्निंग मटेरियल भी भेजे जा रहे हैं। इसके साथ ही शिक्षा विभाग ने नया प्रस्ताव तैयार कर रहा है। इसके तहत शिक्षक बच्चों को पढ़ाने के लिए टोला मोहल्ला में जाएंगे। इस व्यवस्था के तहत विद्यालय के पोषक क्षेत्रों को सुविधा अनुसार अलग अलग जोन में बांटा जाएगा। झारखंड में आज ग्यारह सौ सैंतीस नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो बोकारो से अड़तीस, चतरा सात, देवघर बयालीस, धनबाद एक सौ तैंतीस, dumka तेरह, पूर्वी सिंहभूम एक सौ बत्तीस, गिरिडीह इक्यासी, गढ़वा बहत्तर, गोड्डा चार, गुमला चौबीस, हजारीबाग एक सौ सड़सठ, जामताड़ा छः, खूंटी पंद्रह, कोडरमा छब्बीस, लातेहार पैंतीस, लोहरदगा सोलह, पाकुड़ तीन, पलामू चौदह, रामगढ़ तैंतीस, रांची एक सौ तिहत्तर, साहिबगंज इकतीस, सरायकेला आठ, सिमडेगा व पश्चिमी सिंहभूम से बत्तीस बत्तीस मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या तैंतीस हजार तीन सौ ग्यारह है, जबकि बाईस हजार चार सौ छियासी लोग स्वस्थ हुए और तीन सौ बासठ की मृत्यु हुई है। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या तैंतीस लाख सात हजार सात सौ उनचास है, जबकि पच्चीस लाख तेईस हजार चार सौ तैंतालीस लोग स्वस्थ हुए और साठ हजार छः सौ उनतीस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस पचहत्तर हजार नौ सौ पंचानवे मिले, जबकि छप्पन हजार एक सौ इक्यानवे लोग स्वस्थ हुए हैं। बुधवार को राज्य में चौदह मरीज की मौत हुई है, जो जमशेदपुर से छह, रांची से पाँच, बोकारो से दो, देवघर से एक मरीज की मौत हुई है। बुधवार को सात सौ छत्तीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। बता दें कि बुधवार को झारखंड में सबसे अधिक कोरोना टेस्ट हुई, जो चालीस हजार सात सौ छियासी टेस्ट लिए गए, जिसमें से ग्यारह सौ सैंतीस मरीज संक्रमित मिले हैं। एक्टिव केस रांची अट्ठाईस सौ पचहत्तर, पूर्वी सिंहभूम इक्कीस सौ चौदह, धनबाद आठ सौ उन्नीस, गिरिडीह दो सौ चार, बोकारो तीन सौ चौरासी, चतरा एक सौ ग्यारह, देवघर एक सौ अड़तालीस, dumka एक सौ चौवन, गढ़वा एक सौ चौरानवे, गोड्डा छियालीस, गुमला एक सौ उनहत्तर, हजारीबाग चार सौ छियासठ, जामताड़ा एक सौ पाँच, खूंटी दो सौ, कोडरमा दो सौ बासठ, लातेहार दो सौ अड़तालीस।
सितंबर से अंतर जिला बस परिचालन को मंजूरी मिल सकती है। बिहार में बस सेवा शुरू किए जाने के बाद झारखंड में भी परिचालन की मांग उठने लगी है। हालाँकि परिवहन विभाग ने अभी इस पर कोई निर्णय नहीं लिया है। विभाग को सरकार के निर्णय का इंतजार है। सूत्रों की माने तो सितंबर से अंतर जिला बस परिचालन की मंजूरी मिल सकती है। निजी अस्पताल के लिए तय हुआ शुल्क। राज्य के निजी अस्पताल में कोरोना से संक्रमित मरीजों की उपचार की दर स्वास्थ्य विभाग ने तैयार कर ली है। विभाग द्वारा तैयार किए गए प्रस्ताव पर स्वास्थ्य मंत्री का अनुमोदन मिलने के साथ ही इसे लागू कर दिया जाएगा। सूत्रों के अनुसार अब राज्य के अधिकृत बड़े शहरों के बड़े अस्पताल भी कोरोना मरीजों से एक दिन में लगभग अठारह हज़ार से ज़्यादा की वसूली नहीं कर पाएंगे। स्कूल खुलने से पहले शिक्षकों की होगी जांच। राज्य के हाई और प्लस टू स्कूल खोलने से पहले शिक्षकों की कोरोना जांच की जाएगी। रिपोर्ट निगेटिव आने के बाद ही शिक्षक स्कूल जा सकेंगे। बता दें कि राज्य भर के सभी शिक्षकों की कोरोना जांच की सरकार तैयारी कर रही है। सबसे पहले बोकारो जिला के शिक्षकों की जांच 28 अगस्त को की जाएगी। मुख्यमंत्री समेत नौ मंत्री होम क्वारंटीन में। मुख्यमंत्री hemant Soren समेत लगभग सभी मंत्री क्वारंटीन में जा चुके हैं। सिर्फ वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव मंत्रालय जाते हैं और अपने विभाग के कामकाज निपटाते हैं। बता दें कि राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता कोरोना पॉजिटिव होने के बाद रिम्स के वार्ड में अपना इलाज करवा रहे हैं। कोरोना के संक्रमण की पुष्टि के पहले बन्ना गुप्ता ने कैबिनेट की बैठक में भाग लिया था। बैद्यनाथ और बासुकीनाथ के कपाट खुलेंगे। बाबा बैद्यनाथ एवं बासुकीनाथ के कपाट खुल गए हैं। hemant Soren की सरकार ने इसका आदेश जारी कर दिया है। इसके साथ ही एक शर्त भी लगा दी गई है। सरकार ने शर्त लगाई है कि देवघर में सिर्फ देवघर के 200 स्थानीय लोग दर्शन कर पाएंगे, जबकि बासुकीनाथ में दुमका जिला के 160 स्थानीय लोग ही भगवान भोलेनाथ को जलार्पण कर पाएंगे। झारखंड आंदोलनकारियों के लिए रांची में पाँच एकड़ कैंपस बनाया जाए। झारखंड आंदोलनकारी मोर्चा ने राज्य सरकार से रांची में झारखंड आंदोलनकारियों के लिए पाँच एकड़ का कैंपस बनाने का आग्रह किया है। इसमें 200 कमरे के अलावा आवासीय कार्यालय व अतिथिशाला की सुविधा की मांग की गई है। मोर्चा के संस्थापक व मुख्य संयोजक विनोद कुमार भगत ने कोरोना काल में आंदोलनकारियों से बातचीत के बाद यह मांग की है। आपको बता दें कि श्री भगत ने कहा कि झारखंड के आंदोलनकारियों के लिए कम से कम एक हज़ार करोड़ रुपए का प्रावधान प्रत्येक बजट में अलग से होनी चाहिए। सोनिया गांधी के साथ hemant Soren की वर्चुअल मीटिंग। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने बुधवार को कहा कि देश में विपक्ष इस समय कमजोर नजर आ रहा है। विपक्ष को एकजुट होकर केंद्र की गलत नीति का विरोध करना होगा। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी द्वारा गैर भाजपा शासित मुख्यमंत्रियों की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बुलाई गई बैठक में hemant Soren ने यह बात कही।
झारखंड के तीन जिलों में संक्रमण से कोई मौत नहीं। झारखंड में पिछले 24 घंटा तक तीन सौ सैंतालीस कोरोना संक्रमित मरीज की मौत हो चुकी है। अधिकतर जिले में कुछ न कुछ मरीजों की मौत हुई है, लेकिन कोरोना से जंग में राज्य के तीन जिले अभी मिसाल बने हुए हैं। ये तीन जिले ऐसे हैं जहां अभी तक कोरोना संक्रमण से एक भी मौत नहीं हुई है। तीन जिलों में जामताड़ा, लातेहार और पाकुड़ सम्मिलित है। विपक्ष को एकजुट होकर केंद्र की नीति का विरोध करना होगा, मुख्यमंत्री। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने बुधवार को कहा कि देश में विपक्ष इस समय कमजोर नजर आ रहा है, लेकिन विपक्ष को एकजुट होकर केंद्र की गलत नीति का विरोध करना होगा। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी द्वारा गैर भाजपा शासित मुख्यमंत्रियों की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बुलाई गई बैठक में सोरेन ने यह बात कही। सोरेन ने आरोप लगाया, केंद्र सरकार की अनेक नीति में विपक्ष की राज्य सरकारों के साथ भेदभाव स्पष्ट दिखा है। जिन सड़कों पर भाजपा रो रहे वह उन्हीं की सरकार बनाई, उरांव। झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष और राज्य के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा कि जिन सड़कों की दुर्दशा पर भाजपा के नेता लगातार रो रहे वह सड़कें भाजपा शासनकाल की ही बनी हुई है। आज सारी जनता के सामने यह खुलासा हो गया कि उन्होंने कैसी सड़कें बनाई थी और इन सड़कों का छः महीना में ही क्या हाल हो गया। मनरेगा कर्मियों के साथ पशु से भी बदतर व्यवहार किया जा रहा संघ। देवघर मनरेगा कर्मचारी संघ देवीपुर प्रखंड इकाई के अध्यक्ष भावेश कुमार ने प्रखंड विकास पदाधिकारी को एक ज्ञापन सौंपा। आवेदन के माध्यम से आग्रह किया गया कि कर्मचारी संघ के सदस्यों से बात कर उनकी मांग को पूरी किया जाए। कांग्रेस किसानों की आवाज़ बनती आई है, रामेश्वर उरांव। देश की आज़ादी के लिए अपने संघर्षों, इतिहास और राष्ट्र निर्माण में योगदान को लेकर अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की ओर से धरोहर नाम से वीडियो श्रृंखला के तहत बुधवार को चौथी वीडियो देश की युवा पीढ़ी के नाम जारी किया गया। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष रामेश्वर उरांव ने कहा कि कांग्रेस हमेशा किसानों की आवाज़ बनती आई है। स्वतंत्रता आंदोलन से शुरू हुआ ये सफर अब तक जारी है। अनुकंपा पर नियुक्ति मामलों की समीक्षा की खूंटी उपायुक्त। खूंटी उपायुक्त शशि रंजन ने बुधवार को जिला अनुकंपा समिति की बैठक में अनुकंपा पर नियुक्ति से संबंधित मामलों की समीक्षा की। उपायुक्त ने क्रमवार सभी मामलों की गहनता से समीक्षा करते हुए आवेदकों द्वारा दिए गए आवेदन, उनकी शैक्षणिक योग्यता, परिवार के सदस्यों की जानकारी, सभी मामलों की जांच ली। रांची उपायुक्त ने की जिला सुरक्षा समिति की बैठक। रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने बुधवार को जिला सुरक्षा समिति की बैठक आयोजन की। बैठक में उपायुक्त छवि रंजन ने निजी अंगरक्षक उपलब्ध कराने के लिए जिला में प्राप्त आवेदनों की जानकारी ली। प्राप्त आवेदनों पर निःशुल्क व सशुल्क निजी अंगरक्षक उपलब्ध कराने के लिए विस्तार से चर्चा की गई, जिसके बाद कुछ आवेदनों को स्वीकृति प्रदान की।
लक्ष्य के अनुरूप शौचालय निर्माण कार्य कराए पूर्ण, पलामू उपायुक्त। पलामू उपायुक्त शशि रंजन की अध्यक्षता में स्वच्छ भारत मिशन की समीक्षात्मक बैठक हुई। उपायुक्त ने लक्ष्य के अनुरूप प्राथमिकता के तहत शौचालय निर्माण कार्य पूर्ण कराने का निर्देश दिया। वे चल रहे शौचालय निर्माण कार्य की समीक्षा कर रहे थे। उन्होंने माह अगस्त 2020 के क्षेत्र भ्रमण व तय कार्यक्रम के अंतर्गत कार्यों में तेजी लाने का निर्देश दिया। सुप्रीम कोर्ट जाने से पहले प्रधानमंत्री से मिलना जरूरी, hemant Soren. जेईई और नीट के खिलाफ कांग्रेस के अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी ने बुधवार को झारखंड समेत सात राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ वर्चुअल बैठक की। इस दौरान मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा कि जेईई और नीट की परीक्षा होनी चाहिए, लेकिन जल्दबाजी में नहीं। परीक्षाएँ आयोजित करने को लेकर केंद्र के फैसले के खिलाफ विपक्षी दलों के एकजुट होकर आवाज उठानी चाहिए। सोरेन ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाने से पहले विपक्षी दलों को प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति से मिलकर छात्रों के आक्रोश से अवगत कराना उचित होगा। 29 अगस्त को प्रकृति पर्व कर्मा। भादो एकादशी तिथि को मनाया जाने वाला कर्मा पर्व झारखंड के प्रमुख पर्वों में से एक है। इस पर्व को आदिवासी और मूलवासी दोनों मिलजुल कर मनाते हैं। इस बार कर्मा पर्व 29 अगस्त को मनाई जाएगी। यह पर्व पूर्ण रूप से प्रकृति का पर्व है, जिसे किसान अपने खेतों में धान की रोपनी समाप्त कर और फसलों में हरियाली देखने के पश्चात मनाते हैं।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। Thank you.